हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Shabeena Anwar, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे achari chicken की रेसिपी, जो बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल रेसिपी है और जायके में तो ये बहुत ही लाजवाब है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें कुछ मसाले रोस्ट करने हैं। हमने लिया है दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच ज़ीरा, आठ लाल मिर्चें, धनिया हमने लिया है तीन चम्मच। इन सभी मसालों को हम दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर मसालों से खुशबू आने तक रोस्ट करना है। जब मसालों से अच्छी खुशबू आने लगे, मसालों का कलर चेंज हो जाए, फिर इन्हें हम ठंडा करेंगे। मसाला ठंडा हो गया है। अब इसका हमें एक दरदरा सा पाउडर बना लेना है। अब हमें चाहिए आधा चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच हमने नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें। जो हमने मसालों का दरदरा पाउडर बनाया था उसे हम हल्दी और नमक के साथ मिक्स करेंगे। अब हम एक अलग बाउल में दो चम्मच मसालों को निकाल लेंगे। इस मसालों से हमें मिर्चों को भरना है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच तेल। इसे हमें मिक्स कर लेना है। हमने लिया है सात हरी मिर्चें, इन्हें हमने बीच से कट कर लिया था। आप चाहें तो इस मसाले की जगह मिर्चों में चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिर्चें हमारे भर के तैयार हो गए हैं। अब इन्हें हम साइड में रख देते हैं। अब हमें कढ़ाई में एक कप तेल ले लेना है। तेल को हमें मीडियम गरम करना है। तेल गरम हो गया है। अब इसमें हमने चार medium size का प्याज लिया था, इसे हमने बारीक स्लाइस में काट लिया है। इसे भी हमें तेल में डाल देना है। प्याज को हम चलाते हुए पका लेंगे। इसे हमें गुलाबी नहीं करना है, इसे हमें सौटे करना है। अब इसमें हमें chicken डाल देना है। हमने लिया है सवा किलो chicken. Chicken को हमने वॉश करके इसका पानी निकाल दिया था। अब इसे हम प्याज के साथ मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक इसे हमें पका लेना है, जब तक chicken का कलर चेंज नहीं हो जाता। chicken को पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं, कलर इसका चेंज हो गया है। अब इसमें हमें डाल देना है एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। chicken में मिक्स करते हुए इसे हमें दो से तीन मिनट तक और भून लेना है, जब तक अदरक और लहसुन के कच्चेपन की खुशबू नहीं निकल जाती और chicken का कलर चेंज नहीं हो जाता। chicken को पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं, कलर इसका चेंज हो गया है। अब जो हमने पाउडर मसाले बनाए थे उसे इसमें हम डाल देंगे। इसके साथ ही हमने लिया है आधा छोटा चम्मच कलौंजी, आधा छोटा चम्मच मेथी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इसे भी हम डाल देंगे। अब मसालों के साथ chicken को हमें मिक्स कर लेना है। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे तीन medium size का बारीक कटा हुआ टमाटर।
इसे भी हम chicken में डाल देंगे और मिक्स करेंगे। अब हमें chicken को गला लेना है। इसके लिए हमने लिया है आधा कप पानी। इसे हमें chicken में डाल देना है और अच्छे से chicken के साथ पानी को मिक्स कर लेना है। अब हमें कवर करके छः से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पर chicken को पका लेना है। chicken को पकते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। एक बार इसे हम चेक कर लेते हैं। इसमें प्याज है, प्याज तला पकड़ लेती है, इसलिए इसे हमें एक बार मिक्स कर लेना है। इसे एक बार हम फिर से कवर करेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक इसे हम पका लेंगे। इसे हमें एक दो बार बीच बीच में चलाते रहना है। अब हम chicken को चेक कर लेते हैं। chicken हमारा सत्तर से अस्सी परसेंट तक गल गया है। अब chicken में हमें डाल देना है दही। हमने लिया है डेढ़ सौ ग्राम दही। इसे हमने फेंट लिया था। दही को डालने से पहले हम गैस की फ्लेम को लो करेंगे। अब दही के साथ chicken को हमें मिक्स करना है। फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखना है। इसी के साथ ही इसमें हमें डाल देना है हरी मिर्चें, जिसमें हमने मसाले भरे थे। अब इसे हमें मिक्स कर लेना है और कवर करके पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर इसे हमें पका लेना है। chicken को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसे हम एक बार फिर से चेक करेंगे। chicken हमारा गल गया है, बहुत ही थिक ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और इसे हम कवर कर देंगे एक से दो मिनट के लिए। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी और जायकेदार हमारी achari chicken की रेसिपी बनकर तैयार हुई है। आप इसे नान, रोटी या ज़ीरा राइस के साथ भी बना सकते हैं। हमने इसके साथ बनाई है बटर नान। फ्रेंड्स, आप इस टेस्टी और आसान सी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनी फैमिली और फ्रेंड में शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।